आप सभी योग पथिकों को, योग जिज्ञासुओं को मेरा नमस्कार। योगियों के जीवन परिचय श्रृंखला में आज हम चर्चा करने वाले हैं ऐसे संत के बारे में, ऐसे भक्ति योगी के बारे में, ऐसे समाज सुधारक संत के बारे में जो कवि भी रहे हैं, तपस्वी भी रहे हैं, उच्च कोटि के साधक भी रहे हैं और सीधी सीधी खरी खोटी कहने वाले संत भी हुए हैं। ऐसे योग पुरुष का उस दौर में इस धरा पर अवतरित होना ये देश के लिए, समाज के लिए, हम सब के लिए गौरव का विषय है, हम सब के लिए बहुत अच्छी बात है। तो देखिए, भारतीय धरा पर समय समय पर ईश्वरीय रूप में अनेक आत्माएँ जन्म लेती रही हैं। उसी में एक महान आत्मा, महान व्यक्तित्व के धनी संत कबीरदास जी भी हैं। तो देखिए, आपके कमेंट मुझे मिलते रहते हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि आपके कमेंट कमेंट जो हैं, आपके जो सजेशन जो हैं, वो मेरे लिए ऊर्जा का काम करते हैं। आप डायरेक्ट मुझसे जुड़ जाते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आपकी मूक जो प्रेरणा है, आपके जो भावनाएँ हैं, उनसे मुझे जुड़ने का अवसर मिलता है। और मैं कोशिश करता हूँ कि जो ज्ञान किताबों के माध्यम से आप तक नहीं पहुँच पा रहा है, वो कोई भी कारण हो सकता है, जो ज्ञान आप घर बैठे प्राप्त करना चाहते हैं इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से, उसका भी मुझे अच्छा लगता है। और आप उस ज्ञान को ग्रहण करना चाहते हैं, अपने जीवन में उतारना चाहते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए, ये सीरीज योगियों का जीवन परिचय श्रृंखला हमने शुरू की है। मकसद यही है कि योग को जानने से पहले मुझे लगता है कि योगियों को जानना चाहिए, जिनकी वजह से योग अपने शुद्धतम रूप में आज यहाँ तक पहुँचा है। तो इन सब योगी पुरुषों का, इन सब दिव्य आत्माओं का, इन सब संतों का, योगाचार्यों का, ऋषियों का, मुनियों का बहुत ही बड़ा योगदान रहा है। ये सब हमारे ऋषि परंपरा के द्योतक रहे हैं, हमारे भारतीय सनातन परंपरा के पुरोधा रहे हैं। तो ऐसे संतों को जानना और जिनका जीवन परिचय पढ़कर हमें भी प्रेरणा मिलती है और हमें भी उनके पथ पर, उनके दिखाए रास्ते पर चलने के लिए बल मिलता है। तो स्वाभाविक है ऐसे संतों के बारे में, ऐसे ऋषियों के बारे में, ऐसे योगियों के बारे में, ऐसे समाज सुधारक पुरुषों के बारे में, ऐसे दिव्य आत्माओं के बारे में हम सबको जानना भी चाहिए, समझना भी चाहिए, उनका फॉलो भी करना चाहिए, उनकी जो अच्छी बातें हैं उनको अपने जीवन में उतारना भी चाहिए। और यही मकसद है कि इन योगियों को, इन संतों को जो भी नेट का सिलेबस है उसमें शामिल किया गया है, उसमें इनके बारे में पूछा जाता है, चाहे हिंदी का सिलेबस हो, चाहे हिस्ट्री का सिलेबस हो, चाहे इंडियन नॉलेज सिस्टम का सिलेबस हो, चाहे हिंदू स्टडीज़ का सिलेबस हो, मतलब जो भी ट्रेडिशन से रिलेटेड जो भी सिलेबस हैं उन सब में कोई ना कोई इनका पार्ट ज़रूर पूछा जाता है। चाहे जर्नल एग्जाम ही क्यों ना हो आपका, चाहे आप एच टेट का एग्ज़ाम देते हैं, सी टेट का एग्ज़ाम देते हैं, आर टेट का एग्ज़ाम देते हैं, सेट का एग्ज़ाम देते हैं, सी यू सेट का एग्ज़ाम देते हैं, यानी जितने भी एग्ज़ाम होते हैं आपके कॉम्पिटिटिव्स जो एग्ज़ाम होते हैं, परीक्षा की जो भी आप फौज के, पुलिस के, आर्मी के, नेवी के, एयरफोर्स के, टीचर्स के या दूसरी तरह के जो भी एग्ज़ाम होते हैं उनमें जर्नल अवेयरनेस के प्रश्न आते हैं, तो उनमें भी ज़रूर इन सब संतों के बारे में, इन सब कवियों के बारे में, इन सब ऋषियों के बारे में ज़रूर कहीं ना कहीं पूछा जाता है। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं ऐसे ही महापुरुष की, ऐसे ही संत की, संत कबीरदास जी की, जो वास्तव में एक निराले संत थे। उस दौर में एक निराले संत थे जिन्होंने दुनिया को एक अलग राह दिखाई, जिन्होंने चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, यानी जो भी धर्म थे उनको वास्तविक आईना दिखाया। बहुत बड़ी बात होती है कि उस दौर में, उस काल में, उस समय में सामाजिक परिस्थितियों से निकलते हुए और समाज को आईना दिखाना, समाज को हकीकत से रूबरू करवाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आज हम अपने खुद के घर से निकलकर हम समाज को आईना नहीं दिखा सकते, अपने गांव समाज को आईना नहीं दिखा सकते। इन्होंने तो पूरी दुनिया को, देश को आईना दिखाया, उन्हें वास्तविकता से रूबरू कराया। तो बहुत ही उच्च कोटि के संत हैं, ऐसी महान आत्माएं समय समय पर इस धरा पर अवतरित होती रही हैं और कुछ ना कुछ नया उनके माध्यम से होता रहा है। और ऐसे ही महापुरुष मार्गदर्शक बनकर समाज का उद्धार करते रहे हैं। तो बिना किसी विलंब के जानते हैं ऐसे संत के बारे में, ऐसे ऋषि के बारे में, ऐसे योगी के बारे में, ऐसे तपस्वी के बारे में, ऐसे साधक के बारे में, जिन्होंने योग के क्षेत्र में, अध्यात्म के क्षेत्र में बहुत ही बड़ा कार्य किया। तो देखिए, संत कबीरदास जो हैं मध्यकालीन भारत के सफल साधक, तपस्वी, भक्त, कवि, मत प्रवर्तक और समाज सुधारक थे। इनका जन्म बताते हैं कि तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में काशी उत्तर प्रदेश में हुआ था। काशी जिसे बनारस भी कहते हैं, वाराणसी भी कहते हैं, है ना, वहाँ इनका जन्म हुआ था। लेकिन इनके जन्म के विषय में अनेक मतभेद प्रचलित हैं, अनेक मत हैं। कबीरदास जी के अनुयायियों के अनुसार इनके जो शिष्य थे, इनके जो भक्त हैं, आज भी देखा होगा कबीर पंथी लगभग मिल जाते हैं हर जगह, इनके मंदिर बने हुए हैं कबीर कबीरदास जी के, और इनके फॉलोअर काफ़ी ज़्यादा हैं पूरे भारत में। तो इन और वो इसमें ये भी है कि वो ना हिंदू हैं, हिंदू लोग भी इनसे जुड़े हुए हैं, मुस्लिम लोग भी इनसे जुड़े हुए हैं। तो वो बड़ी रोचक कहानी है इनके जन्म और मृत्यु के बारे में, वो हम चर्चा करेंगे इनके जीवन के बारे में, क्योंकि इनका पूरा जीवन ही प्रेरणादायक रहा है मनुष्य मात्र के कल्याण के लिए। उसमें चाहे वो किसी धर्म जाति से संबंध रखता हो, किसी मजहब से संबंध रखता हो, लेकिन पूरा ही जीवन इनका अनुकरणीय है। तो देखिए, इनके जो अनुयायी हैं वो कहते हैं कि इनका जन्म काशी के लहर तारा तालाब में उत्पन्न कमल के खिलते हुए पुष्प के ऊपर बालक के रूप में हुआ था। यानी महान आत्माएं होती हैं, उनका जन्म सामान्य नहीं होता। इससे पहले हमने तुलसीदास जी के बारे में भी जाना था कि बारह मास में उनका जन्म हुआ था और बत्तीस दांतों के साथ वो पैदा हुए थे। तो ऐसे ही इनके जो अनुयायी हैं, इनके जो शिष्य हैं, इनके जो भक्त हैं, वो कहते हैं कि इनका जो जन्म है वो तालाब में जो कमल होता है, कमल हमेशा तालाब में ही खिलता है, उसके ऊपर जो पुष्प जो आए थे, फूल थे कमल के, उनके ऊपर इन, इनका जन्म हुआ था बालक के रूप में। लेकिन कुछ तथ्यों के अनुसार कबीर का जन्म चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में काशी उत्तर प्रदेश में माना जाता है। अपने जन्म काशी उत्तर प्रदेश में माना जाता है। अपने जन्म स्थान का वर्णन कबीरदास जी ने एक दोहे में भी किया है। काशी में प्रगट भये रामचंद्र चेताए, यानी काशी में प्रकट हुए, उनका जन्म हुआ और गुरु रामानंद ने मुझे शिष्य बनाकर ज्ञान दिया। काशी में प्रगट भये रामानंद चेताए, है ना। आगे देखिए, कबीर जो पंथी हैं, इनके जन्म के विषय में कहते हैं, एक पद्य बहुत प्रचलित है। चौदह सौ पचपन साल गए, चौदह सौ पचपन साल गए, चंद्रवार एक ठाठ ठये, जेठ सुदी बरसायत को पूर्णमासी तिथि प्रगट भये, घर गरजे दामिनी दम के बूंदे, बरसे झर लाग गए, लहर तालाब में कमल खिले, तहम कबीर भानु प्रगट भये। कबीर चरित्र जो बोध है, जो प्रमुख ग्रंथ है, जिनमें इनके दोहों का संकलन मिलता है, उसमें ये कहा गया है कि कितने साल हो गए हैं और क्या समय था और कब इनका जन्म हुआ था और कैसे इनका जन्म हुआ था। यानी वो तालाब में जो कमल खिल रहा था उसके ऊपर इनका कमल के फूल जो होता है उसमें उनका जन्म हुआ था, प्रकट हुए थे। क्योंकि महान आत्माएं प्रकट होती हैं, जन्म तो क्या कहेंगे हम। तो इस दोहे के अनुसार इनका जन्म ज्येष्ठ पूर्णिमा संवत 1455 यानी 9 जून 1938 को हुआ था। कुछ लोग कहते हैं कि कबीर जुलाई के घर में पैदा हुए थे, जबकि कुछ लोगों का मत है कि कबीर जुलाई का काम करते थे। लेकिन कबीरदास की यह मान्यता थी कि कर्मों के अनुसार व्यक्ति की प्रगति होती है। यानी महान आत्मा का जन्म किसी भी घर में हो सकता है, किसी भी जाति में हो सकता है, किसी भी धर्म में हो सकता है। उनके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता कि वो जुलाई के घर में पैदा हुए थे या किसी अन्य जाति में पैदा हुए थे, किसी धर्म में पैदा हुए थे। वो महान आत्माएं होती हैं और वो इस धरा पर, इस धरती पर पुण्य कार्यों के लिए ही आती हैं, कुछ समय के लिए आती हैं। उनको ईश्वर भेजता है ताकि समाज में जो बुराइयां हैं, समाज में जो अव्यवस्था है, समाज में जो हुड़दंग है, समाज में जो, जो भी अंधविश्वास है, उसको दूर करने के लिए समय समय पर कुछ आत्माओं को ईश्वर अपने आप भेजता है। तो उसी तरह की आत्मा नजर आती है कबीरदास जी, क्योंकि इनके जन्म के विषय में भी आ, कोई स्पष्टता नहीं है, तो स्वाभाविक है कि इनका जन्म जो हुआ है वो जो इनके अनुयायी अनुयायी मानते हैं कि प्रकट हुए हैं, ऐसा ही हुआ होगा। गुरु की खोज, तो देखिए ये भी इनकी रोचक कहानी है। गुरु की खोज के विषय में भी कहा जाता है। कबीर के गुरु के संबंध में भी अनेक कथाएं प्रचलित हैं। कबीर एक अच्छे गुरु की तलाश में कई दिनों से बताते हैं कि भटक रहे थे। सौभाग्यवश एक दिन वैष्णव संप्रदाय के संत आचार्य रामानंद से इनका परिचय हुआ और कबीर ने उसी समय आचार्य रामानंद का शिष्य बनने की ठान ली। लेकिन स्वामी रामानंद ने कबीर को अपना शिष्य बनाने से मना कर दिया था। इससे कबीर को बहुत पीड़ा हुई, लेकिन कबीर ने मन ही मन स्वामी रामानंद को अपना गुरु धारण कर लिया था। तो देखिए, जो भी हम जीवन परिचय पढ़ रहे हैं, जिन भी योगियों और संतों ऋषियों के बारे में हम जान रहे हैं, सभी के जीवन में गुरु का बड़ा प्रभाव रहा है। गुरु के सानिध्य में रहकर ही उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया है, बिना गुरु के ज्ञान उन्होंने नहीं प्राप्त किया। प्रत्यक्ष गुरु धारण के लिए कबीर के मन में एक विचार आया। मतलब कबीर को पीड़ा हुई कि मुझे शिष्य क्यों नहीं बना रहे, मैंने तो गुरु मान लिया है, मैंने तो गुरु ठान लिया है। तो बताते हैं कि कबीर के मन में एक विचार आया। इन्हें पता था कि स्वामी जी सुबह चार बजे गंगा घाट पर स्नान करने के लिए जाते हैं, इसलिए मैं उनसे पहले गंगा घाट पहुंचकर उनके रास्ते में लेट जाऊंगा। अगले दिन कबीर ने ऐसा ही किया। कबीर सुबह चार बजे पंच गंगा घाट की सीढ़ियों पर लेट गए। कुछ देर बाद स्वामी रामानंद गंगा घाट पर स्नान करने के लिए सीढ़ियों पर उतर रहे थे। तभी उनका पैर सीढ़ियों पर लेटे हुए कबीर के बदन पर पड़ गया। उसी क्षण स्वामी रामानंद जी के मुख से राम नाम शब्द निकला। इसी राम नाम शब्द को ही कबीर ने गुरु दीक्षा मंत्र मान लिया और स्वामी रामानंद को अपना गुरु धारण कर लिया। तो देखिए, ये भी इनके जीवन की एक अद्भुत, अद्वितीय, अविस्मरणीय, अकल्पनीय घटना है कि उन्होंने गुरु को कैसे प्रभावित किया। धर्म और कबीर। तो देखिए, धर्म, ढोंग, पाखंड, इनका तो इन्होंने डटकर मुकाबला किया, डटकर विरोध किया। कबीर एक ही निराकार ईश्वर को मानते थे तथा पुरा पौराणिक ढोंग पाखंड की मान्यताओं के सख्त विरोधी थे। जैसे कहते हैं ना, स्वामी दयानंद जी मूर्ति पूजा, ढोंग पाखंड के विरोधी थे। ऐसे राजा राम मोहन राम ने भी अच्छे कार्य किए। तो उसी तरह से कबीर जी तो इन सबसे पहले हुए हैं। उन्होंने तो पहले ही ये कार्य शुरू कर दिए थे कि किस तरह से देश को बचाना है, किस तरह से समाज को बचाना है, है ना, ढोंग पाखंड मूर्ति पूजा इन सबसे। कबीर मूर्ति पूजा, रोजा, ईद, मस्जिद, मंदिर आदि को बिल्कुल नहीं मानते थे। कबीर कहते थे, हरि मोर पीऊ मैं राम की बहुरिया, हरि जननी मैं बालक तोरा। कबीर को शांति में जीवन पसंद था और वे स्वयं अहिंसा, सत्य, सदाचार आदि की अनुपालना करते थे। कबीर हिंदू और मुसलमान दोनों की गलत प्रथाओं के विरोधी थे। मूर्ति पूजा के विषय में कबीर ने एक दोहे में कहा है, ये बहुत ही फेमस और प्रसिद्ध हुआ है, बच्चा बच्चा इस दोहे के बारे में जानता है और अक्सर आपने पढ़ा भी होगा जब आप फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ आदि क्लासों में होंगे तो कबीर के दोहे जरूर पढ़े होंगे। ऐसा हो ही नहीं सकता आपने किसी क्लास में कबीर का दोहा ना पढ़ा हो। आठवीं दसवीं तक भी पढ़े होंगे, ग्रेजुएशन में भी पढ़े होंगे और जिनका हिंदी से नाता रहा है उन्होंने तो जरूर पढ़े होंगे। पाथर पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ताते ये चाकी भली पीस खाए संसार। इतनी बड़ी बात, इतनी गहरी बात, इतनी मार्मिक बात उन्होंने उस दौर में कह दी थी जब लोग धर्म की आड़ में थे। लोग जब हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सभी मूर्ति पूजा अंधविश्वास इनमें फंसे हुए थे, उस दौर में एक संत के द्वारा, एक ऋषि के द्वारा ऐसी बात कहना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इसका अर्थ है कि पत्थर की मूर्ति की पूजा करने से यदि भगवान मिल जाए, अगर अल्लाह मिल जाए, गॉड मिल जाए, तो मैं पहाड़ की पूजा कर लेता हूँ। देखिए कितनी बड़ी बात उन्होंने कही है कि अगर पत्थर की पूजा करने से, भाई मूर्ति जो होती है वो पत्थर की होती है, अगर उसकी पूजा करने से अगर आपको भगवान मिल जाता है तो मैं पहाड़ की पूजा कर लेता हूँ, उससे तो बड़ा कोई पत्थर ही नहीं है। फिर वो कहते हैं कि इससे तो चक्की की पूजा अच्छी है जिससे अन्न पीसकर लोग अपना पेट भरते हैं। कहते हैं कि ये सब छोड़ो भाई, मूर्ति पूजा से तो चक्की अच्छी है, चक्की की पूजा करो आप। और चक्की की पूजा करेंगे <laughs> तो क्योंकि उससे तो आटा पीसते हो आप। पहले हाथ वाली चक्की होती थी ना, जिस पर आटा पीसते थे और भाई सभी लोग खाते थे, पूरा संसार खाता है, तो कहते वो अच्छा है इससे तो। तो मतलब ये ढोंग पाखंड के बिल्कुल विरोधी थे, उसका डटकर मुकाबला करते थे, इसलिए इन्होंने ये बात कही है। और कबीर की जो साधना है उसकी भी हम चर्चा कर लेते हैं। प्रोफेसर महावीर शरण जैन ने कबीर के संबंध में अपने विचार प्रकट करते हुए कहा है, कबीर का सारा जीवन सत्य की खोज तथा असत्य के खंडन में व्यतीत हुआ है। वो यानी वो सत्य की खोज करते रहते थे निरंतर कि सच्चाई क्या है, वास्तविकता क्या है, है ना, ट्रुथ क्या है और असत्य क्या है, उसका वो खंडन करते रहते थे, समाज को बताते रहते थे। कबीर की साधना मानने से नहीं, जानने से आरंभ होती है। मतलब उनकी साधना जो है मानने से नहीं है, जानने से, कि जानना पड़ेगा उनको। कबीर के लिए राम रूप नहीं है, नहीं दशरथ पुत्र राम है। उनके राम तो नाम की साधना के प्रतीक हैं। उनके राम तो नाम की साधना के प्रतीक हैं, यानी कोई उनका मूर्त रूप नहीं है, लेकिन उनका चरित्र उनके सामने है, है ना। कबीर का राम किसी मजहब, जाति, धर्म, संप्रदाय या किसी देश विदेश की सीमाओं से बंधा हुआ नहीं है। उनके राम तो निर्गुण है और कण कण में बसे हुए हैं। राम प्रेम तत्व के प्रतीक है, ठीक है। उनके राम तो निर्गुण है, निराकार है, कण कण में है और प्रेम तत्व के प्रतीक है। राम उनके प्रेम के आराध्य हैं। कबीर ने एक दोहे में कहा भी है ना, प्रेम जगावे विरह को, विरह जगावे पीयू, पीयू जगावे जीव को, जोई पीयू सोई जीव। यानी धर्म कोई दिखावे की चीज नहीं है, बल्कि सतत आचरण में लाने की साधना और भक्ति है। कबीर की साधना प्रेम से आरंभ होती है। कबीर कहते हैं, तुम इतना गहरा प्रेम करो कि वही तुम्हारे लिए परमात्मा स्वरूप हो जाए। कबीर ने हमें समझाया है कि यदि तुम समस्त संसार से प्रेम करोगे तो संसार का प्रत्येक जीव तुम्हारे प्रेम का मुरीद हो जाएगा, यानी तुम्हारे प्रेम को के भक्त हो जाएंगे, आपके प्रेम में मतलब लीन हो जाएंगे, तुम्हारे सारे अहम, द्वेष व क्लेश दूर हो जाएंगे। इसलिए इन्होंने एक दोहे में भी कहा है, जल में कुंभ, कुंभ में जल, बाहर भीतर पानी, फूटा कुंभ जल जल ही समाना, यह तथ कथो ज्ञानी। देखो कितनी साइंटिफिक बात कही है कि घड़े में पानी है, है ना। देखिए सागर में मिट्टी का घड़ा डुबोने पर उसके अंदर और बाहर पानी ही पानी होता है ना।
अगर आप मटका है, समुद्र में डबोते हैं, सागर में डबोते हैं, झील में डबोते हैं, तो उसमें अंदर भी पानी डाल डल जाता है और बाहर भी पानी होता है, लेकिन उस कुंभ या घड़े के अंदर का पानी बाहर के पानी से अलग ही रहता है। इस पृथकता का कारण घड़े का रूप और आकार होता है। जैसे ही घड़ा टूटता है उसके बाद बाहर का पानी और अंदर का पानी आपस में मिल जाता है। इसी प्रकार यह ब्रह्मांड सागर के समान है और हम सब कुंभ घट के समान है। एक दिन जड़ता के मिटते ही चेतना चारों ओर व्याप्त हो जाएगी और सारी विभिन्नताओं को पीछे छोड़कर हमारी आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाएगी। तो ये भी यही कहते हैं, इनकी योग की डेफिनेशन भी यही है कि आत्मा का परमात्मा में मिलन होना। हम सब आत्माएं हैं और जो हमारी सोल है वो सुप्रीम सोल से मिल जाएगी तो वो योग हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि हम जन्म जन्मांतर से भटक रहे हैं और मेन टारगेट क्या है? मोक्ष प्राप्ति। तो मोक्ष प्राप्ति आपने सुना होगा ना योग सूत्र में, तदा द्रष्टु स्वरूप स्थानम। तो जो दृष्ट दृष्टा है वो अपने स्वरूप में स्थित हो जाता है तो उसे मोक्ष मिल जाता है। तो जैसे ही हमें ज्ञान हो जाएगा, जैसे हमें अपने स्वरूप का ज्ञान हो जाएगा, तो हमारी आत्मा है वो परमात्मा से मिल जाएगी। यानी फिर हमारा जन्म जन्मांतर का जो चक्कर है वो टूट जाएगा, है ना। फिर हमें नए जन्म नहीं लेने पड़ेंगे, यानी हमें मोक्ष मिल जाएगा। कबीर की भाषा शैली देखिए, कबीर की भाषा में हिंदी भाषा के लगभग सभी बोलियां सम्मिलित हैं। इनकी भाषा शैली जो है सधुक्कड़ी है, यानी साधुओं की भाषा है, सधी हुई भाषा है। और इनके दोहों में अवधी, ब्रज भाषा, खड़ी बोली, हरियाणवी, पंजाबी, राजस्थानी आदि क्षेत्रीय भाषाओं का भी समावेश मिलता है। तो देखिए कितनी अच्छी बात है कि नॉर्थ इंडिया की जो भी भाषाएं हैं वो सब इनकी शैली में मिलती हैं। कबीर का साहित्यिक परिचय क्या है? वास्तव में कबीर भावना की अनुभूति से युक्त उत्कृष्ट रहस्यवादी, प्रतिभाशाली एवं आने वाली पीढ़ियों के पथ प्रदर्शक थे। कबीर ने यह स्वयं स्वीकार किया है कि वो निरक्षर थे, यानी कबीरदास निरक्षर थे। बहुत बड़ी बात है ये। उन्होंने कबीर बीजक की एक साखी में बताया है कि मैंने कभी लेखनी हाथ से नहीं ली और न ही कभी कागज और स्याही को स्पर्श किया। चारों युगों की बातें कबीर ने अपने मुख से बताई थी, जिनके जिन्हें उनके शिष्यों ने मूर्त रूप दिया था। कबीर की निरक्षरता के विषय में एक दोहा बहुत प्रसिद्ध है। देखिए, निरक्षर होते हुए भी इन्होंने ऐसी रचनाएं लिखी जिन पर आज भी आज भी शोध कार्य हो रहे हैं, जिन पर आज भी रिसर्च हो रही है। तो देखिए, अनपढ़ व्यक्ति थे, लेकिन आजकल आज भी उनके ऊपर रिसर्च हो रही है। मसी कागत छुयो नहीं, कलम गही नहीं हाथ, चारिक जुग को महात्म मुख मुखिम जनाई बात। कबीर के काव्य का मुख्य आधार यथार्थ है, यानी वास्तविकता है, सच्चाई है। कबीर ने स्वयं एक दोहे में कहा है कि मैं आंखों से देखा हुआ ही कहता हूँ और तुम लोग कागज की लिखी हुई बातें कहते हो। यानी कबीर बड़े निराले संत हैं, अद्भुत, मतलब एक उच्च कोटि के अद्भुत संत हैं, स्वच्छंद संत हैं, मतलब स्वतंत्र हैं विचारों से भी, तन से भी, मन से भी। क्योंकि जब तक आपके मन में तन में स्वतंत्रता नहीं है आप बड़ा काम नहीं कर सकते हैं। तो लेखनी भी जो चलती है वो स्वतंत्र रूप से चलती है, विचार जो प्रकट होते हैं वो स्वतंत्र रूप से होते हैं। और मेन मकसद तो यही है ना कि मोक्ष मिलना, स्वतंत्र होना, है ना। तो यही कबीर जी थे। तो इसलिए वो कहते थे, मैं कहता हूँ आंखें देखी, तू कहता कागज कागद की लेखी। यानी मैं जो भी कह रहा हूँ वो मैं आंखों देखी कहता हूँ, अपने अनुभव से कह रहा हूँ, यानी वो प्रत्यक्ष की बात करते थे। और तुम जो सब लोग हैं वो कागज की पढ़ी हुई बातें कहते हो। कबीर के शिष्यों ने उन उनके अनमोल शब्दों को कबीर बीजक नामक प्रसिद्ध ग्रंथ में समाहित किया है। इस ग्रंथ के तीन मुख्य भाग हैं, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। कबीर बीजक किसकी रचना है, इसके कौन से भाग होते हैं, तो इसके तीन भाग होते हैं, साखी, शब्द और रैमिनी। साखी, साखी, शब्द, रैमिनी, ठीक है। तो साखी में क्या है, ये दोहों के रूप में लिखी गई हैं, जैसे कहते हैं ना साखी, साखी पढ़ो तुम, साखी बताओ। कबीर की शिक्षा और सिद्धांतों का विस्तृत वर्णन साखी में मिलता है, है ना। बड़े बुजुर्ग अक्सर कहते हैं साखी सुनाओ कोई। और जो शब्द है यह गेय पद है जिसमें लय और संगीत का सारांश विद्यमान है। इसमें उपदेश की जगह प्रेम एवं अध्यात्म का वर्णन किया गया है। तीसरे जो है रैमनी, इसमें चौपाइयां छंदों में लिखी गई हैं और कबीर के दार्शनिक विचारों की अभिव्यक्ति इसमें की गई है, यानी इसमें छंद भी हैं, चौपाइयां भी हैं। कबीर की मृत्यु के विषय में भी इनका जो मोक्ष प्राप्ति है वो भी बड़ी मतलब रहस्यमयी रही है और बड़ी ही आश्चर्यजनक रही है, तो वो भी आप जानेंगे आज। तो देखिए, जन्म की भांति ही कबीर की मृत्यु की घटना को लेकर भी काफ़ी मतभेद है। प्रसिद्ध इतिहासकार कबीर की मृत्यु विक्रमी संवत सं, विक्रमी संवत पंद्रह सौ पचहत्तर यानी सन अठारह पंद्रह सौ अठारह ईस्वी को मानते हैं, लेकिन कुछ विद्वान चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु मानते हैं। कबीर के अनुयायी मानते हैं कि इनकी मृत्यु उत्तर प्रदेश के काशी शहर के नज़दीक मगहर नामक स्थान पर हुई थी। इनके अनुयायियों के अनुसार मृत्यु के बाद इन उनके मृत शरीर पर झगड़ा हो गया था। हिंदू चाहते थे कि इनका अंतिम संस्कार हिंदू रीति रिवाज से होना चाहिए, लेकिन मुसलमान अपनी परंपरा के अनुसार कब्र में दफनाना चाहते थे। इसी विवाद के दौरान जब इनके शव के ऊपर से चादर हटाई तो उनके पास फूलों का ढेर देखा। वहां से आधे फूल मुसलमानों ने, हम आधे फूल हिंदुओं ने ले लिए, यानी दोनों का सॉल्यूशन हो गया कि मुसलमान चाहते थे कि हम इसमें कब्र में दफनाएं इनको, हिंदू चाहते थे कि हिंदू रीति रिवाज से इनका अंतिम संस्कार हम जलाकर करें। लेकिन दिव्य आत्माएँ थी। कहते हैं कि जब चादर उन्होंने हटाई तो वहाँ पर फूल पड़े थे, तो आधे फूल हिंदुओं ने ले लिए, आधे फूल मुसलमानों ने ले लिए और दोनों का काम हो गया। यही होना चाहिए ना। आज भी वाराणसी से करीब 200 किलोमीटर दूर संत कबीर नगर जिले में छोटा सा कस्बा है मगहर, जहाँ कबीर की समाधि बनी हुई है। यहाँ देश के कोने कोने से वर्ष भर लोग कबीर की समाधि पर हाजिरी लगाने आते रहते हैं, उनसे उनके प्रति श्रद्धा प्रकट करने के लिए आते रहते हैं। कबीर और योग, देखिए संत कबीरदास समाज सुधारक, महान काव्यधर्मी और दार्शनिक ही नहीं थे, बल्कि एक पहुंचे हुए साधक भी थे। विद्वानों के अनुसार कबीर की योग साधना तांत्रिक योगी को शाक्त योग साधना से प्रभावित थी। कबीर ने ब्रह्मा को नाद स्वरूप माना है। ब्रह्मा जी की प्राप्ति के लिए इन्होंने नाद योग साधना को सबसे उच्च कोटि की साधना माना है। कबीर का नाद योग हठ योग और कुंडलिनी योग से पूर्णतः मिलता जुलता है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर के काव्य में भक्ति पर विचार करते हुए कहा था, कबीर की भक्ति योग के क्षेत्र में प्रेम का बीज पड़ने से प्रस्फुटित हुई थी। निसंदेह कबीर की भक्ति का मूल आधार योग ही है। कबीर के काव्य में योग, प्रेम और भक्ति की झलक स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। वास्तव में कबीर को योग का गूढ़तम विषयों का ज्ञान था। योग साधना की अनुभूति से ही इन्होंने साहित्यिक अभिव्यक्ति की थी। कबीरदास जी ने मन और शरीर की एकाग्र अवस्था को ही योग कहा है। एक दोहे में इन्होंने स्पष्ट कहा है, जिस डर से सब जग डरे मेरे मन आनंद, कब भरियो कब पा, पाई हो पूर्ण परमानंद। यानी कबीरदास जी कहते थे मरने से क्या डरना, लोग मरने से डरते हैं, लेकिन मुझे मरने के बारे में सोचकर आनंद आने लगता है। क्योंकि देखो कितनी अच्छी बात है, मरने के बारे में सोचकर आनंद आने लगता है, क्योंकि मृत्यु होने के बाद ही व्यक्ति अपने निराकार को प्राप्त कर लेता है। निराकार की प्राप्ति शरीर और मन की एकाग्र अवस्था के बाद ही हो सकती है। इस अवस्था में पहुंचने के बाद पूर्ण आनंद की प्राप्ति हो जाती है। कबीर के लिए योग साधना केवल ईश्वर प्राप्ति का माध्यम ही नहीं थी, अपितु मानवीय समता, समन्वय, शांति और समदृष्टि स्थापित करने का मूल सूत्र भी थी। कबीर की साधना आंतरिक है। वे आत्मा परमात्मा की अभेदता की बात करते हैं और परमात्मा को अपने अंदर ही खोजने की सलाह देते हैं। एक जगह कबीर ने कहा भी है, जो तिल माही तेल है, जो चमक में आगी, तेरा साईं तुझ में है, जागी सके तो जागी। यानी जिस प्रकार वेदों में यथा ब्रह्मांड तथा पिंडे की बात कही है, उसी प्रकार कबीर ने भी परमात्मा को मनुष्य के शरीर के अंदर ही बताया है। कहते हैं ना, नाभि में कस्तूरी है, तो इसी प्रकार कहते हैं कि शरीर के अंदर ही आपका ईश्वर है और उसे कहीं बाहर खोजने की जरूरत नहीं है। इसलिए कबीर को निर्गुण धारा का संत कहा जाता है। कबीर नाथ संप्रदाय के योगी गोरखनाथ से काफी प्रभावित थे, क्योंकि इनकी कविता में हठ योग की शब्दावली का प्रयोग भी स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। वस्तुतः कबीर का योग भक्ति पर आधारित है, जिसका लाभ सामान्य व्यक्ति भी ले सकता है। कबीर की सबसे अच्छी विशेषता यह थी कि वे समय की आवश्यकता के अनुसार अपने स्वरूप को परिवर्तित कर लेते थे। इन्हें पता था कि भारत देश के नागरिक हठ योग की साधना नहीं कर सकते हैं, इसलिए उन्होंने योग साधना को कर्म एवं यथार्थ भक्ति से जोड़कर सरल बनाया, ताकि आम व्यक्ति भी इस मार्ग पर चलकर अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सके।
कबीर का मत, कबीर का मत था कि किसी भी साधना पद्धति का अंतिम लक्ष्य मानव जाति का कल्याण ही होना चाहिए। यही कारण है कि कबीर की विचार धारा प्रत्येक समुदाय के लिए लाभकारी है, जो आज भी प्रमाणों के साथ उतनी प्रासंगिक है और भविष्य में भी रहेगी। परीक्षा की दृष्टि से ये सभी बातें दी हुई हैं जो आप सबने पढ़ी हैं। इनकी पत्नी का नाम लोई था और माता पिता या संरक्षक कहें नीरू और नीमा का नाम मिलता है। इनकी जो संतानें थी वो कमाल पुत्र एवं कमाली पुत्री थी। शिक्षा निरक्षर थे और ये आप देख ही रहे हैं। और कबीर का अर्थ महान होता है, ग्रेट होता है, है ना। तो आज हमने कबीर के बारे में जाना। आप ज़रूर बताएं कमेंट लिखकर, पता चले मुझे कि आप सुन निर, निरंतर सुन रहे हैं और अपने जीवन में अपनाने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। तो आज के लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।